हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दिलरुबा, आप सभी का स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं आप सबके साथ में शेयर करने वाली हूं तीखा चटपटा लच्छेदार pyaz ka paratha, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। जब इसे बना करके आप ट्राई करेंगे ना तो आपको लगेगा कुछ तो अलग, कुछ तो नया बना करके ट्राई किया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, तो बनाकर इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए आज की रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो पराठे बनाने के लिए हम डो तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे गेहूँ का आटा लिया है। गेहूँ के आटे से हम बनाएंगे। आप चाहे तो आधा मैदा और आधा आटा से भी इसे बना सकते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। साथ में ऐड करेंगे ऑयल। तो यहाँ पे एक टेबलस्पून ऑयल ऐड कर रही हूँ। ऑयल से पराठे जो है बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। ऑयल डाल करके हम हाथों से इस तरह रैप करते हुए ऑयल को आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से। तो ये देखिए बहुत अच्छे से मिल गई है। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसका हम डो तैयार करेंगे। तो एक बार में सारा पानी ना डालें, थोड़ा थोड़ा करके इस तरह से डालते जाए और इसका एक मुलायम सा डो तैयार करना है। डो जो है वो हमें ज़्यादा सख्त नहीं रखनी है, एकदम मुलायम रखनी है, जैसे नॉर्मल रोटी के लिए हम रखते हैं उस तरह से। तो देखिए डो जो है हमारी रेडी हो गया है। तो इसे अब हम कवर कर देंगे और इसे हम रेस्ट पे रख देंगे थोड़ी देर के लिए। तो यहाँ पे मैंने इसे कवर कर दिया है। तो चलिए इसे रख देते हैं साइड पे। और यहाँ पे मैंने ले लिया है प्याज। तो देखिए दो बड़े साइज़ के प्याज को मैंने इस तरह से स्लाइसेस में काट लिया है और साथ में लिया है हरा धनिया और हरी मिर्च। हरी मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिएगा, जितना आपको तीखा खाना पसंद होगा। और यहाँ पे सबको अच्छे से मिला लेंगे। अगर आप ये पराठा बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप हरी मिर्च जो है वो मत डालें। और इस तरह से अच्छे से मिला लिया है मैंने। अब इसमें डाल देंगे नमक। तो स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। गरम मसाला एक चौथाई चम्मच ऐड करेंगे और कश्मीरी लाल मिर्च आधी छोटी चम्मच ऐड करेंगे। साथ में आधी छोटी चम्मच ऐड करेंगे चाट मसाला और अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे बहुत ही कम मसाले डाले हैं मैंने, लेकिन इससे पराठा जो है बहुत ही ज़्यादा तीखा चटपटा बनकर तैयार होगा। लेकिन अगर आप बच्चे के लिए बना रहे हैं तो इसमें मिर्च का यूज़ ना करें। तो देखिए अच्छे से मिला दिया है मैंने। और इधर हमारी डो जो है बहुत अच्छे से सेट हो गई है। तो थोड़ा सा इसे हम गूँथ लेंगे, थोड़ा सा मिला लेंगे। उसके बाद इसकी हम लोया बनाएंगे। तो जैसे नॉर्मल रोटी के लिए लोया बनाते हैं उससे थोड़ा बड़ा ही बनाना है, क्योंकि इसके हम पराठे बनाएंगे। तो यहाँ पे लोया जो है बना लिया मैंने थोड़े बड़े साइज़ के। और अब रोटी हम रोल करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक लोया लिया मैंने, थोड़ा सा चिकना कर लिया इसे। उसके बाद इसके ऊपर आटा थोड़ा सा स्प्रिंकल करके उसके बाद इसे हम रोल करेंगे। तो जैसे रोटी बनाते हैं ना उसी तरह से हमें बनाना है, लेकिन थोड़ा बड़ा रखना है। तो आप देख सकते हैं एक बड़ी सी रोटी मैंने बना लिया है और इसे रख देते हैं। और सेम प्रोसेस से हम एक और रोटी बना करके तैयार करेंगे। तो यहाँ पे वापस से एक लोया लिया मैंने, थोड़ा सा इसे चिकना कर लिया है, उसके ऊपर आटा थोड़ा सा लगा करके, यानी कि सूखा, और इसे भी हम रोल कर लेंगे।
और उसके बाद इसमें हम ऑयल लगाएंगे। आप घी या ऑयल अपने हिसाब से कुछ भी लगा सकते हैं, मैं यहाँ पे ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। फिर इसके ऊपर हम थोड़ा सा आटा छिड़क देंगे इस तरह से। उसके बाद इसमें हम प्याज का जो मसाला तैयार किया है इसे हम रखेंगे। तो यहाँ पे पूरे रोटी में इसे अच्छे से फैला देंगे। बहुत ही तीखा चटपटा ये मसाला बनकर तैयार हुआ है। इस तरह से पराठा बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटपटा बनकर तैयार होगा। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से फैला लिया है मसाले को, प्याज के मसाले को। और इसके ऊपर हम दूसरी रोटी को रख के उंगलियों से इसे किनारे को प्रेस कर देंगे और फिर इसे एक चाकू की मदद से थोड़ी थोड़ी दूर में इसे हम कट लगा लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैं कैसे कर रही हूँ। इस तरह से हमें थोड़ी थोड़ी दूर में कट लगा लेना है। फिर इसे हम ऐसे घुमाते हुए रोल कर लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से पराठे में लेयर जो है बहुत ही अच्छे से आएगी, एकदम लच्छेदार ये हमारी प्याज के पराठे जो है बनकर तैयार होंगे। तो इस तरह से हमें रोल करते हुए एक दूसरे के ऊपर रखते हुए सभी को अच्छे से एक जगह इकट्ठा कर देना है। आप देख सकते हैं मैं कैसे कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही होगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे अगर आप नए होंगे तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे अच्छे से इसे हाथों से प्रेस कर लिया। इसके बाद इसके ऊपर हम सूखा लगा करके और उंगलियों से ही थोड़ा सा इसे प्रेस कर लेंगे। तुरंत बिल्कुल भी नहीं इसमें हम बेलन चलाएंगे। उसके बाद देखिए थोड़े से इसे प्रेस करने के बाद हल्के हाथों से इसे हमें बेल लेना है, यानी कि रोल कर लेना है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हमारा पराठा जो है रेडी हो गया है। तो चलिए इसे रख देते हैं। और दूसरे तरीका ये है कि आप एक बड़ी सी रोटी बना लें, इसके ऊपर घी या फिर ऑयल लगा करके और थोड़ा सा इसमें सूखा स्प्रिंकल करें, यानी कि मैदा या फिर आटा जो भी आप चाहते हैं। उसके बाद इसमें हम ये मसाला जो है प्याज का इसे हम डाल लेंगे। अच्छे से फैलाने के बाद इसे हम रोल कर देंगे। देख सकते हैं इस तरह से घुमाते हुए रोल कर लेंगे और इसे हम इस तरह से एक जगह इकट्ठा करेंगे और लास्ट वाले पॉइंट को इसके ऊपर रख के और हाथों से इसे प्रेस कर देंगे। और अब इसमें थोड़ा सा सूखा लगा लेंगे और उंगलियों से प्रेस करते हुए थोड़ा सा इसे हम फैला लेंगे। उसके बाद बेलन से हल्का हल्का हाथ के हाथों से इसे हमें रोल करना है। तो इस तरह से मैंने दूसरे तरीके से बनाकर तैयार किया है। जो आपको इजी लगे आप उस तरह से बना सकते हैं। तो चलिए अब इन्हें सेक लेंगे। तो यहाँ पे तवा गर्म होने के लिए रखा है। गैस का फ्लेम मीडियम में रखेंगे और मीडियम फ्लेम में ही हम पराठे को सेकेंगे। तो यहाँ पे एक तरफ जब हल्का सा सिक जाएगा उसके बाद इसे पलट देंगे और एक ब्रश की मदद से या फिर स्पून की मदद से इसके ऊपर हम ऑयल लगाएंगे या फिर घी, जो आपको पसंद हो आप उसे डाल सकते हैं। और फिर हम दूसरी साइड भी इसे पलट देंगे। इसी तरह से अलट पलट करके दोनों तरफ से हम अच्छे से सेक लेंगे इसे। तो यहाँ पे किनारों में इस तरह से ऑयल डालेंगे ताकि इसके लेयर्स जो है वो अपने आप खुले। ऑयल या घी जो है वो पर्सनल चॉइस है, आप जितना खाते होंगे आप उसके हिसाब से डाल सकते हैं। नहीं खाते हैं तो आप इसके बिना भी बना सकते हैं। बहुत ही चटपटी ये हमारी पराठे जो है बनकर तैयार होते हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने ये पराठा सेक लिया है।
दूसरे पराठे को भी हम सेम प्रोसेस से सेकेंगे। तो यहाँ पे तवे पे रख दिया है, एक तरफ जब सिक जाएगा उसके बाद इधर हम ब्रश की मदद से ऑयल लगाएंगे या फिर घी, आप जो भी पसंद करते होंगे उससे आप इसे सेक सकते हैं। और फिर इधर से भी हम पलट देंगे और किनारों में इस तरह से ऑयल डालेंगे ताकि इसके लच्छे जो है ना वो एक एक बाहर निकले। तो इस तरह से हम दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें सेक लेंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा कलर आ गया है और ये हमारा पराठा भी रेडी हो गया है। तो इसे भी हम निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत ही स्वादिष्ट तीखा चटपटा lachhedar paratha बनकर तैयार हो गया है। इसे हम सर्व कर लेंगे। इसे तो आप ऐसे ही खा सकते हैं, लेकिन मैंने इसे अचार के साथ में सर्व किया है। आप चाहें तो इसे दही या फिर अपने मनपसंद रायते के साथ में सर्व करें। अब मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं एक एक लच्छे आप देखिए और प्याज भी अंदर से कितने अच्छे से स्टफ़ है। बहुत ही परफेक्ट बनती है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगता है। तो बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करते हैं आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Bye bye.